बुद्धि बिधायक श्री गडेश की कथा सुनाते हैं ऐसे जन्मु हुआ गडपति कावों समझाते हैं मावन कथा सुनाते हैं बुद्धि बिधायक श्री गडेश की कथा सुनाते हैं देवों में देवु विशे बुरा के लाल गडेश देवों में देवु विशे कथा सुनाओं गडपति जी की सुनो लगाते ध्यान कथा है ऐसी अनपंपावन होगा हर कल्यान पारवती जी गुफा के अंदर करन चली असनान दरवा जा नहीं गुफा के अंदर आया उनको ध्यान कन के मैल से पारवती ने बालक किय तैयान आग्या देकर उस बालक को बैठाया है द्वार किसी को अंदर यान न देना इसका रखना ध्यान जब तक करू गुफा के अंदर मैं निर्मल यस्वान इसके आगे क्या होता है वो बतलाते हैं बावन कथा सुनाते हैं गुद्धी विधायक स्री गणेश की कथा सुनाते हैं देवों में देवु दिशेश गौरा के लाल गणेश देवों में देवु दिशेश बालक बैठा गुफा के बाहर बन के पहरेदार किसे से भी लड़ने मरने को बालक था तयार बालक बैठा गुफा के बाहर मात करे अशनान कभी वहाँ पर आ जाते हैं शिव शंकर भगवान उस बालक को देख क्शिव जी हुए बड़े हैरान उससे बोले शिव शंकर तू किसकी है संतान कहां पे जन्मा कहां पला तू कहां से आया है हमसे बता तू किसने तुझको यहां बुलाया है कुफा की तरफ शिव शंकर जब पाम बढ़ाते हैं मावन कथा सुनाते हैं तुद्धी विधायक स्री गणेश की कथा सुनाते हैं देवों में देवु दिशेश गौरा के लाल गणेश देवों में देवु दिशेश राह रोक के बालक बोला हो जाओ सवधान कुफा के अंदर मेरी माता करती है असनान अंदर तुम्हे न जाने दूगा सुनलो मेरी बात सूरत और सकल से लगते हो पूरे अक्यात रोध या गया शिव शंकर को किया त्रिशूल कवार धड से उपर करदन उसकी जट से दिया उतार कटके उड गया शीश गगन में धड है गुफा के दौर तडप रहा गवरा का बालक बहे लहू की भार धीरे धीरे शिव शंकर जी शान्त हो जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं तुद्धी विधायक स्री गणेश की कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं देवों में देवु दिशे गौरा के लाल गणेश देवों में देवु दिशेश कर्यशनान जो गवरा माता बाहर आती हैं दिश्य देखते बाहर का कुछ समझ न पाती हैं सर पिहीन धड़ पड़ा धरा पर खड़े हैं भोले नात रक्त में डूबे हुए त्रशूल को लिए खड़े हैं हात मेरे लालक क्यूं मारा है मुझे बताओ तुम जाओ मेरे लालक सर को घूण किलाओ तुम अगर न जीवित लाल हुआ तो बचे न ये संसार प्रलय भार मच जाएगी और मचे गहा हाकार रोध देखकर गवरा काशिव सहम से जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं गुद्धी विधायक स्री गड़ेश की कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं देखों में देखु दिशे गौरा के लाल गणे देखों में देखु दिशे फूढ के सिर ले आवो जाकर यभी तुरत ततकाल वरना छड में बन जाऊंगी मैं कालो की काल किसका रण मेरे लाल कुमारा बिना किये अपराद शाब तुम्हे मैं दे डालूँगी सुन लो मेरी बात रात्रु रूप गवरा का देखके भोले उड़े अकास भोज रहे हैं सरबालक का लगती हैं बड़े हतास छान लिया प्रम्भांड को सारे मिला नहीं है शीश सयम पे पच्छतावा करते हैं उठे हिदय में टीस चलते चलते पास एक हतनी के जाते हैं बावन कथा सुनाते हैं उद्धी विधायक स्री गड़ेश की कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं देवों में देवु गिशेश गौरा के लाल गणेश देवों में देवु गिशेश हतनी का छोटा सा शिशु खा शिशु रहाता केल हतनी उससे विमुक लग रही उसको दिया धकेल शिवु शंकर ने उसके शिशु की गर्दन लीथी उतार पवन वेग से उड़के पहुँचे अपनी गुफा के द्वार हतनी शिशु का सर बालक के धड़ से लगा दिया गवरा के बालक को शिवु ने जीवित करा दिया शिवु शंकर ने उस बालक का रखा नाम गड़ेश देवों में माने जाते हैं उत्तमय और विशेश कथा लिखें सुख देव सतंदर गाक सुनाते हैं वावन कथा सुनाते हैं तुद्धी विधायक स्री गड़ेश की कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं देवों में देवु शिशेश बहुरा के लाल गणे देवु शिशेश मुर्ली मनो हर क्रिश्न का अमरित में है ना फेकिर धारी आपको बारम बार प्रणा दर्श परम है आपका मन मोहन सुकधां बावन परम सुहाबना अदबुत और अविरां नटवर नागर आपका दरता है जो ध्यां कल्युक में उन भगतों का पोजाता कल्यां कल्प तरू के समान है प्रभवर आपका ग्यां ध्यान धरे जो आपका बाजाए सम्मान जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम रादे क्रिशना जाप जो काटत सब के पाँ रादे क्रिशन के नाम से मिटे सभी संताव एक आपके चाप से काल कभे मिट जाव जगमग नाव हो आपकी भवसागर तर जाव मन मोहन श्री क्रिश्न सा नहीं तयालू को चरण शरण में आये जो काम नापूरण हो नंद बाबा के लालकों सांज सबे रेध्या जनम जनम के उन्यों का फल सारा पाजाम जय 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 स्विश्याम जय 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 स्विश्याम जय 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 स्विश्याम जाप के अमरित से भरों अपना आतम प्यान श्री कृष्ण भगवान फिर आप रखेंगे ध्याम नटवर नंद किशोर है माय शुमत के लाल लीला धर लीला करे भगतों बड़ी कमान गोविंद गोविंद जो करे मुक्ती का फलपा भवसागर में नाव हो प्रिष्ण ही पार लगा माधव मदन को पाल के चर्णों में जुक जाँ इस कल युग में आप का दर्श वही तो पाँ जे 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 स्निशाग मोहन की मन मोहिनी चवी बसे जिसने उसे तराती ना कभी भैकी काली रे अविरल भगती आपकी नस्ट करे सब पाँ मनो काम ना पूर्ण हो मन मोहन का जाँ विश्णू के अवतार है मन मोहन घनिशाग भव सिंधू से पार हो गाए मधुर जोनाग सूरज तारे चंद्रमा इनके है आधी जग जनजाल को भूल के भोजा इन मेली जय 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 स्विशाग सत्य समरपण भाव से इनकों मन से ध्याग जनम मरण के ताप से आप मुक्त हो जाओ सोला कला संपून है श्री हरी के अवतार इनकी कलाओं को मेरा नमन है सौस वाँ परमसोत आनन्द का देव की सुत भगवन अंतर मन से देखना किरपा इनकी अनन्द क्रेश्न पलो किक रूप है जोती परमसुहाँ जगत निशाख अग्यान को क्रेश्न हिदूर बगाँ जे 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 स्विश्याँ जे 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 स्विश्याँ जे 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 स्विश्याँ अभिनन दन मेरे शाम का मन से प्राणी कर दर्शन का अमरित कलश प्राणी अपना भर सकल विश्व को पालते जग के पालन हाँ अपने भक्त जनू का प्रभू नमन की जे स्विश्याँ मोर मुकुट है शीश पे अधरन पर मुसकाँ राज रचाए साब राज बज मुरली की ताउ पीतांबर परिधान है गलमों तन की माँ नंद बाबा का लाल है भगतन का पतिपाँ जे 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 स्विश्याँ प्रेम के वश है सावरा अरजुन रत को हकाँ मेवा क्याग दुर योधन के साग विदुर धर था नाम देव ने प्रेम से विठल विठल काँ नाम देव से भगत को अमर हो आप बनाँ गोविंद मेरो को पाल है मीरा जपती चाँ मीरा भाई को प्रभु धाम परम पहुचा द्रौपदी और सुदा माने जबती करीब का रूप विराट में दर्श दिया करती ना उठा जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम नरसी नाम को आप के काना जपता जार बने भतईया नरसी के उसका भात भराव दीन सहायक है प्रभु नंद बबा के लाव भगतों को ना राखते दीन हीन कंगाव जीवन नईया सौप दे श्री कृष्न के हाव इस कल युक में ना रहे भगत कोई भी अनाव कृष्न ही विधी विधान है ये साचे भगवान कृष्न परम सुक धाम को पास तु अपने जाओ जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम कृष्न के भगतों है आधी इनके होते ना रहे कोई दीन और ही जन मरन के अंद से मुक्त करे हरिना सुक समस्त वो भोग के जाए वैकुंठ थां उंगली पकड के भात की मोक्ष की राह दिखां परमलीन हो आत्मा इनमे समहित जां रूप विराट दिखाई के अरजुन पार लगां भीश्म को दर्शन दिये धांपरम पहुचां जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम जे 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 स्विशाम जे प्रभुवर मैं आपका दीन परमूदा विनती मेरी है प्रभू रख चर्णन के पार जीवन की यह कामना लूँ मैं आपका नाम चाकर मैं रहूं आपका सेवा करूं सुबशाम अपने भगतन पे प्रभू प्रिपा सदा दिखलाँ शरण में आने वाले को भाली ना लोटाँ चंदन का वंदन प्रभू कर ली जे स्विशाम भजन करे सद आपका करे नमन सौबाँ जय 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 स्विशाम जय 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 स्विशाम जय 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 स्विशाम जय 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 स्विशाम स्वर्बुधे का आज्यान दो पूरण कीजे का आज्यान दो पूरण कीजे का आज्यान दो श्री गनेश के जन्म के गाथा कहता आज्यान दो कैसे इनका जन्म हुआ कैसे गमाए प्राण कैसे इनका जन्म हुआ कैसे गमाए प्राण कैसे गज्य का शिश लगा फिर लोटाए प्राण ते इनके गाथा का प्रारंभ करूँ ले गणेश का नाम जाथा का प्रारंभ करूँ ले गणेश का नाम गोर नंदन आपके चरणों में है प्राणाम हमारा आओ आपको ले चलूँ भग तो मैं कैलाश शिव शंभू तप में लगे आपको ले चलूँ भग तो मैं कैलाश शिव शंभू तप में लगे शिव गण कर रहे काज था अपना शिव गण कर रहे काज गोरा ने विचार किया स्नान मैं कर आओ जब तक शिव जी जागते वापस मैं आ जाओ रे वतों जया और विजया थे सकी गोरा लेनी बुलाए जया और विजया थे सकी गोरा लेनी बुलाए तीनों फिर एक सात में स्नाना घर को जाए रे वतों स्नाना मैरे को जाए सक्कियों ने फिर प्रेम से उबटन था बनवाई गोरा मा के शरीर पे उबटन दिया लगाए उनोंने उबटन दिया लगाए जया विजया के मन में फिर आया एक विचार जया विजया के मन में फिर आया एक विचार ना ना घर के द्वार पे कोई ना पहरेदार था बसों कोई ना पहरेदार क्या होगा जो कोई भी भी तर को आ जाए क्या होगा जो कोई भी भी तर को आ जाए हम तिनों की लाज तो बाकी ना रह जाए वो सोचे पार्वती मन में करी भग तो एक विचार पार्वती मन में करी भग तो एक विचार उबटन को मा शरीर से एक दम लई उतार रवतों एक दम लई उतार उतरी उबटन को दिया फिर मानव आकार प्राण मंत्र को फूक के किया प्राण संचार था उसमें दिया प्राण संचार हस्ट पूस्ट बालक पिरिक पुतला वो बन जाए गोहरा चरण में बालक ने शीश अपना जुकाए दिया था शीश अपना जुकाए जाओ पूत्र जाकर बैठो स्नाना घर के द्वार जाओ पूत्र जाकर बैठो स्नाना कर जिवार जब तक हम इस नान करें तुम रहो पेरेदार यहां के ध्यान रखो इस बात का चाहे कुछ हो जाए क्या दिल को इस बात का चाहे कुछ हो जाए उसनाना घर के भीतर को कोई भियान न पाए यह सुन लो कोई भियान न पाए हाथों में फिर दंडलिया चर्णन शेश न वाए बालक जाकर द्वार पे भग तो बैठाए यह सुन लो और इधर के लाश पे शिव जी गए थे जाग गोरा को थे बुलाए रहे उनको कर रहे याद थे शिव जी उनको कर रहे याद नंदिने फिर शिव जी को बात सारी बताए सक्कियों संगमा पारवति स्नान करन को जाएं बोले जल्दे तुम जाओ अभी गोरा को बुलवाओ मुझे को बहुत है भूख लगी गोरा को बतलाओ रहे नंदि गोरा को बतलाओ नंदि भिंकी और शिव गण पहुचे स्नानाकार देखा वालक एक बैठा स्नाना ग्रेह के द्वार पे बस्तों परचे पूछने पर कहा मैं गोरा का लाल वापस सब चल जाए नहीं बनूगा काल सबेखा नंदि भिंकी और शिव गण है रत में पड़ जाए नंदि भिंकी और शिव गण है रत में पड़ जाए योदकरन बालक के संग वो सब मिलकर आए ते वक्तों वो सब दिल कर आए नंदि सींग उठाएके आया बालक के पास भिंकी बोला हट जाओ नहीं तो दूंगा अत्रास वालक सींग पकड़ नंदि भिंकी हवा में दिये उडाए शिव कणों की मार भी गणपत दई लगाए ती वक्तों गणपत दई लगाए रोते रोते आ गए शिव भोले के पास और बताए शिव जी को युद की सारी बात उन्होंने युद की सारी बात बात सुने जब नंदि की शिव जी क्रोध में आए गोरिलन के पास में शिव भोले फिर आए ते बातों शिव भोली दिन आए जाओ बालक चले जाओ और छोड़ो द्वार मैं भितर को जाओंगा मैं गोरा भरतार हूं सुन लो मैं गोरा भरतार कोई भी तर को ना आए मैया का आदेश आप वापस जाए आग्रह करूं विशेश आपसे आध्यान मेरू भिशे शिव काती जानेत्र खुला लिया तिर शूल उठाए वाल गणेश के शीश को काट के दिया उड़ाए शिवने बाद के दिया उड़ाए शोर सुना गोराने तो मैया बाहर आए मृत देखा जब बालक को चंटी रूप बनाए थी गोरा चंटी रूप बनाए थी गोरा अभी से जीवन दान ये वो ये बालक को दो अभी से जीवन दान नहीं तो तीनों लोक को आज करूँ शमशान मैं तो शिवनेश्ति हरी विश्न को दक्षिन दिशा भिजवाए शिवनेश्ति हरी विश्न को दक्षिन दिशा भिजवाए गज बालक के शीश को शिव जिलिय मंगवाए थे वक्तूं शिव जिलिय मंगवाए वालक के धड़ से प्रभू गज मुख दिया लगाए वालक के धड़ से प्रभू गज मुख दिया लगाए प्राण मंत्र फिर भूख के बालक दिया जिलाए शिवने बाल गड़ेश की हो रही जग में जै जैकार पूर के लाश पे मन रहा भग तो आज चोहार सुन लो अज तो आज प्याहार प्रथम पूज का दे दिया शिव जीने बरदान प्रथम पूज का दे दिया शिव जीने बरदान तुम गणों के इश हो दिया गणेश का नाम तुमको दिया गणेश का नाम ब्रह्मा ने सब वेद दिये और ब्रह्मानी ज्यान विश्न सुदर्शन दे दिये लक्षमी ने धन धान वक्तु सभी देवों ने दे दिया शक्तियों का दान सभी देवों ने दे दिया शक्तियों का दान चंदन तीनों लोक में श्री गणपत का नाम है गूंजे श्री गणपत का नाम श्री देवों ने देवों ने रहाँ